जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि अक्षय तृतीया के दिन आपको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ आपको इन आठ बातों का खास ध्यान रखना चाहिए। वो कौन सी ऐसी आठ बातें हैं जिनका खास ध्यान आपको अक्षय तृतीया के दिन रखना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। बैसाख माह की शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को अक्षय तृतीया का पर्व मनाया जाता है। यह बेहद शुभ और सौभाग्यशाली दिन माना जाता है। इस दिन स्नान, दान, जप, तप, श्राद्ध और अनुष्ठान का बहुत महत्व है। इस दिन भगवान विष्णु ने परशुराम अवतार लिया था। मान्यता है कि इस दिन किए जाने वाले दान का फल अक्षय होता है, यानी कई जन्मों तक इसका लाभ मिलता है। तो चलिए जानते हैं अक्षय तृतीया पर क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। सबसे पहले जान लेते हैं अक्षय तृतीया पर क्या करें। अक्षय तृतीया पर दान करने वाले व्यक्ति को बैकुंठ धाम में जगह मिलती है, इसलिए इसे दान का महापर्व माना गया है। इस दिन गंगा स्नान करके जौ का दान करना चाहिए, इससे मनुष्य के सभी पापों का नाश हो जाता है। साथ ही साथ हम बता दें, अक्षय तृतीया पर कलश का दान व पूजन अक्षय फल प्रदान करता है। इस जल से भरे कलश को मंदिर या किसी जरूरतमंद को दान करने से ब्रह्मा, विष्णु तथा महेश की कृपा प्राप्त होती है। साथ ही पितरों को भी अक्षय तृप्ति होती है और नवग्रह की शांति होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अक्षय तृतीया के दिन श्री रामचरितमानस का पाठ करना चाहिए। साथ ही आपको भगवान विष्णु के दशावतार की कथा का पाठ करना चाहिए। इनका पाठ करने पर आपको ऋषियों और महान संतों के दर्शन का फल मिलता है। अक्षय तृतीया पर तुलसी की जड़ को दूध से सींचना चाहिए। भगवान विष्णु की पूजा को तुलसी पत्र के बिना अधूरा माना जाता है। ऐसा करने पर भगवान विष्णु की विशेष कृपा प्राप्त होती है। अब चलिए जानते हैं कि आपको अक्षय तृतीया पर क्या नहीं करना चाहिए। तो अक्षय तृतीया के दिन कोई ज़रूरतमंद आए तो उसे खाली हाथ ना विदा करें। अक्षय तृतीया के दिन किया गया दान पुण्य का कभी क्षय नहीं होता है। इस दिन किए जाने वाले दान का फल अक्षय होता है, यानी कई जन्मों तक इसका लाभ मिलता है। अक्षय तृतीया का दिन पुण्य कार्य करने का होता है। इस दिन ऐसा कोई कार्य ना करे जिससे किसी के मन को दुख पहुंचे। साथ ही किसी से कड़वा बोलना भी अच्छा नहीं माना जाता है। इस दिन स्वार्थ निहित कार्य करना चाहिए। अगर आप दूसरों को दुख पहुंचाएंगे तो माता लक्ष्मी कभी नहीं आएगी। अक्षय तृतीया का पर्व के दिन तुलसी का पत्ता नहीं तोड़ना चाहिए। भविष्य पुराण में बताया गया है कि अक्षय तृतीया पर भूल कर भी उपनयन संस्कार नहीं करना चाहिए। इस दिन आपको पहली बार जनेऊ बिल्कुल धारण नहीं करना चाहिए। ऐसा करना अशुभ माना जाता है।
इसके साथ ही आपको बता दें कि अक्षय तृतीया के दिन मान्यताओं के अनुसार तामसिक भोजन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे माँ लक्ष्मी नाराज हो जाती है और घर की खुशियाँ समाप्त हो जाती है। इस दिन मांस, मदिरा समेत प्याज, लहसुन का भी सेवन नहीं करना चाहिए। हो सके तो आप अक्षय तृतीया के दिन व्रत रखें और व्रत करना संभव नहीं है तो आप तामसिक भोजन का त्याग करें, शुद्ध सात्विक भोजन ही करें अक्षय तृतीया के दिन। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की जानकारी आपको बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।